लेकिन मुझे कहीं ना कहीं उस दिन पता लग गया था कि मेरा वक्त इस शो में ज़्यादा नहीं होने वाला है। मैंने शायद उस शो की सच्चाई दुनिया के सामने रखनी शुरू कर दी थी एंड कहीं ना कहीं उन्हें डर था कि अगर ये और टिक गया तो कहीं ना कहीं जनता का प्यार इसे जिता ही देगा।
तो भाई लोग Anurag Dobhal ने Bigg boss को एक्सपोज कर दिया है और उन्होंने Bigg boss की पूरी सच्चाई तो बताया है। वो सच्चाई क्या है आप लोग खुद ही सुन लीजिए।
बच गया। बट लेकिन उस दिन मुझे पता लग चुका था कि Bigg boss मेरे को इस शो से बाहर निकालना चाहते हैं। पूरी दुनिया को एक मैसेज जा चुका था कि कहीं ना कहीं अनुराग को शो से बाहर निकालना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें पता था कि क्योंकि उन्हें पता था कि बाहर इसकी जनता इतना प्यार करती है। Bigg boss शायद लोगों के ओपिनियन का शो था, लोग जिसे प्यार करते हैं वो एक वैसा शो था। एक कंटेस्टेंट को बाहर निकालने की पूरी पावर जनता के हाथ में थी। एंड अभी तक मुझे भी ये लगता था कि ये रियलिटी शो है जहाँ पर जनता डिसाइड करती है कि कौन उस घर में रहेगा और कौन उस घर में नहीं। बट इस बारी का सीज़न बायस था ये तो मुझे पता था, बट अनफेयर होगा ये मैंने कभी नहीं सोचा था। Bigg boss का वो पहला प्लान्ड एविक्शन फेल हो गया, लेकिन मुझे कहीं ना कहीं उस दिन पता लग गया था कि मेरा वक्त इस शो में ज़्यादा नहीं होने वाला है। मैंने शायद उस शो की सच्चाई दुनिया के सामने रखनी शुरू कर दी थी एंड कहीं ना कहीं उन्हें डर था कि अगर ये और टिक गया तो कहीं ना कहीं जनता का प्यार इसे जिता ही देगा। इसके बाद चार हफ्ते बाद एक और प्लान्ड एविक्शन टास्क हुआ एंड उस प्लान्ड एविक्शन टास्क में के बाद Bigg boss ने वापस से पावर घर के तीन कैप्टन्स को दी एंड आपसी सहमति से मुझे उस घर से बाहर निकाल दिया गया। जब मेरा इविक्शन हो रहा था ना तो मुझे बहुत बुरा लग रहा था यार कि मैं शो के इतने एंड तक आकर के वो ट्रॉफी नहीं जीत पाया। बट जब मैं उस घर से बाहर निकला तो मुझे इस चीज़ का रियलाइजेशन हुआ कि बाबू भैया आप वो ट्रॉफी नहीं जीत पाए, लेकिन आप बाहर आकर के पूरे इंडिया का दिल जीत चुके हो। मैं जब बाहर आ रहा था ना तो मेरे तो मेरे दिमाग में ना सबसे पहला थॉट यही चल रहा था।